भारत में पहली एआई शिक्षक लॉन्च हो गई है, वो भी केरल में। और आपको बता दें, ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, इस टीचर को जो आप देख रहे हैं, इसने लाल नीली साड़ी पहनी हुई है और इनका नाम IRIS है। बिल्कुल रियल शिक्षक के तौर पर ये लग रही हैं, बच्चों से हाथ मिला रही हैं, बच्चों को पढ़ा रही हैं। IRIS अलग अलग विषयों के जटिल से जटिल प्रश्नों के उत्तर दे सकती हैं, पर्सनल वॉइस असिस्टेंट का काम कर सकती हैं, साथ ही बहुत इंटरैक्टिव हैं। ये एआई टीचर एक रोबोट है जो घूम सकती है, बातचीत कर सकती है, बच्चे सवाल पूछेंगे तो जवाब दे सकती है, बारहवीं तक के सभी विषयों को पढ़ा सकती है ये एआई टीचर। तीन भाषाओं की जानकारी इन टीचर के पास है, अंग्रेजी, हिंदी और मलयालम। ये जानती है रोबोट। गलत कंटेंट को ब्लॉक करने की क्षमता भी एआई टीचर में है। बीस से ज्यादा भाषा डेवलप करने की तैयारी भी अब चल रही है। एक बड़े परिवर्तन की ओर केरल आगे बढ़ रहा है, जिसके जरिए देश के education सिस्टम में उदाहरण पेश होगा। केरल के school में ai teacher iris को पेश किया गया। मेकर लैब्स ने इस रोबोट को तैयार किया है जो बच्चों को पढ़ाएगी। इसे बनाने वाली कंपनी का कहना है कि हर छात्र की जरूरतों को देखते हुए एआई टीचर को बनाया गया है। मंच से एआई टीचर ने भाषण भी दिया, छात्रों के पास जाकर उन्होंने मुलाकात की, हाथ मिलाया छात्रों से। एआई टीचर बनाने वाली कंपनी ने दरअसल ये दावा किया है कि शिक्षा के क्षेत्र में ये सभी सीमाओं को तोड़ेगा और नई क्रांति आएगी। ये इनोवेशन कैपेसिटी को बढ़ाएगा। हायर सेकेंडरी school में इसे लॉन्च किया गया। एक चैरिटेबल ट्रस्ट ये चलाता है। IRIS robot Atal tinkering lab परियोजना का हिस्सा भी है जो दो हज़ार इक्कीस नीति आयोग को आ, की पहल के मुताबिक आगे बढ़ा है। इसे स्कूलों में पढ़ाई से लेकर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। इंस्टाग्राम पर जब मेकर लैब्स कंपनी ने इसे लॉन्च किया तो उनकी तरफ से ये बताया गया कि ये रोबोटिक्स और जनरेटिव एआई का एक कॉम्बिनेशन है। इस रोबोट में एक इंटेल प्रोसेसर लगा हुआ है और एक को प्रोसेसर लगा है जो कई तरह के कमांड संभालेगा एक साथ, और इसके जरिए ही रोबोट सारे काम परफॉर्म कर पाएगा।